नमस्कार दोस्तों, Facts Express में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बीमा के बारे में जानेंगे और जानेंगे कि बीमा जो होता है वो निवेश के लिए ही अगर लगाया जाए तो क्यों नहीं सही है, बीमा का सही रूप क्या है और सही बीमा कैसे चुनना चाहिए। आइए शुरू करते हैं। Welcome to Facts Express, investing knowledge. बीमा की शुरुआत कैसे हुई, इसको जानने के लिए एक कहानी छोटी सी सुनते हैं। एक गांव था, उस गांव में हर साल गर्मी के महीने में किसी न किसी एक या दो घर में आग लग जाती थी और जिसके घर में आग लगती थी वो बंदा परेशान भी हो जाता था। उसके पास उतने पैसे नहीं होते थे कि वो उस आग से जो जला हुआ मकान है उसकी भरपाई कर सके। समस्या से निपटने के लिए गांव वालों ने एक सभा करी और यह निश्चित किया, क्योंकि हर घर में कभी न कभी आग लग जाती है, तो गांव का प्रत्येक परिवार जो है एक निश्चित धनराशि इकट्ठा करके ग्राम पंचायत में रख देगा और जब भी किसी घर में आग लगेगी तो वो ग्राम पंचायत उस घर को बनाने के लिए पूरा पैसा उस परिवार को दे देगी। तो अब उस गांव में अगर कभी आग लगती थी फिर भी आदमी दुखी नहीं होते थे, उनका घर दोबारा पंचायत बना देती थी। तो बस यही बीमा की परिभाषा भी है कि जब एक प्रकार के रिस्क वाले लोग मिलकर एक निश्चित प्रीमियम एक बीमा कंपनी को देने को राजी होते हैं और जब भी कोई दुर्घटना होती है तो बीमा कंपनी उस व्यक्ति को या कुछ व्यक्तियों को पैसा देती है, इसी को बीमा कहते हैं। अब ये हुआ कि बीमा का उद्देश्य आपकी फाइनेंशियल जो रिस्क है उसको ट्रांसफर करना है। आपके या किसी प्रिय वस्तु के ना होने पर उसकी भरपाई तो नहीं हो सकती है, लेकिन उसकी जगह जो उसकी आर्थिक भरपाई जो करता है वो बीमा है। मुख्य मुद्दा ये है कि निवेश के लिए बीमा क्यों नहीं सही है। जो आजकल हम देखते हैं जितने भी एजेंट्स हैं, कंपनियां हैं, वो बीमा सिर्फ बेचती हैं कि आप इतना पैसा लगाओगे तो इतना पैसा मिलेगा। वो बिल्कुल ही गलत है, जो कि 90% कम से कम भारतीय यही सुन के, यही सोच के बीमा लेते हैं कि आज मैं इतना पैसा लगा रहा हूं तो इतना पैसा मिलेगा। आइए जानते हैं कैसे। मान लीजिए कोई व्यक्ति है जिसकी उम्र 40 साल है और वो रिटायर होगा 60 साल पे, यानी कि वो 20 साल है उसके पास रिटायरमेंट के लिए, और वो 20 साल की कोई पॉलिसी लेता है जिसकी बीमा राशि 10 लाख रुपए है और उसका लगभग प्रीमियम जो आता है वो 65,000 रुपये आता है। अब देखते हैं कि उसके प्रीमियम पे कितनी कुल्हाड़ी चल रही है। अगर 65,000 प्रीमियम है और उस पे हम एजेंट का कमीशन खाली 10% माने एवरेज, वैसे शुरुआत में तो 25 से लेकर 40% तक रहता है, तो 10% के हिसाब से 6500 रुपये तो उसके 65,000 रुपये में ये कट रहे हैं।
40 साल के व्यक्ति को जो बीमा कवर देने के लिए कम से कम 7500 रुपये का प्रीमियम अलग से कटता है। उसके अलावा पॉलिसी हैंडलिंग चार्जेस और एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस अगर हम 1000 रुपये भी मान लें तो लगभग हर प्रीमियम में 15,000 रुपये की कटौती होती है। का मतलब ये हुआ कि आप 65,000 रुपये प्रतिवर्ष लगा रहे हैं, लेकिन निवेश होने के लिए आपका पैसा खाली 40,000 रुपये कंपनी लगा रही है। देखते हैं कि आपका कितना घाटा हो रहा है। जो 40,000 रुपया प्रतिवर्ष लगा रही है और एक बॉन्ड का रेट जो अगर 6% एवरेज माना जाए और 20 साल के लिए वो पैसा लगाती है तो आपकी जो फ्यूचर वैल्यू है वो लगभग लगभग 14,71,000 या 15 लाख बोला जाए, मोटा मोटा आपको पैसा मिलता है। 1000 रुपये अगर कटौती नहीं होती और आपका पैसा किसी बैंक में या पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट में लगाया जाता और हम 6% का ही रेट लेके चलते तो जो फ्यूचर वैल्यू आपकी होती वो लगभग 24 लाख रुपए होती, यानी कि लगभग 10 लाख रुपए या 9 लाख रुपए, 9-10 लाख रुपए ज़्यादा फ्यूचर वैल्यू आपको मिलती। ये मैं आपको रेट बिल्कुल 6% को लेके चल रहे हैं। अगर आप कहीं इसी 65,000 रुपए को 8% के हिसाब से पीपीएफ में लगा देते तो पीपीएफ में लगाने के बाद यही पैसा लगभग आपका 30 लाख रुपए हो जाता। तो देखिए लगभग दुगने का फर्क पड़ रहा है अगर आप पीपीएफ में पैसा लगाते हैं या किसी भी 8% वाली स्कीम में पैसा लगाते हैं या आप किसी भी इंश्योरेंस कंपनी में पैसा लगाते हैं। और उसके अलावा यदि आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं और बहुत ही मिनिमम रेट जो म्यूचुअल फंड का मैं 12% मान रहा हूँ, वैसे रेट तो 15% 20% रहते हैं, तो 12% पे भी आपको लगभग 45-46 लाख रुपए मिल रहा है। तो ये अंतर है निवेश करने का, अगर आप किसी बीमा कंपनी में निवेश करते हैं या फिर जितने अच्छे एसेट क्लास हैं पीएफ या म्यूचुअल फंड्स में इवन, या फिर आप बैंक में निवेश करते हैं। तो सवाल उठता है कि हमें बीमा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो उसका उत्तर है हाँ, हमें बीमा तो अवश्य लेना चाहिए, लेकिन बीमा को हम निवेश से अलग रखें। बीमा का मतलब ये होता है कि यदि कोई प्रिय व्यक्ति, कोई प्रिय वस्तु आपके पास से चली गई नहीं है तो उसकी आप एक जो इमोशनल भरपाई है वो तो नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम आप उसकी आर्थिक भरपाई कर सके ताकि बुरे समय में आपको पैसों की कमी ना हो।
देखिए, सही बीमा का रूप है term insurance, medical insurance, accidental insurance और सभी प्रकार के जनरल इंश्योरेंस, जो मिनिमम प्रीमियम में मैक्सिमम कवरेज देते हैं ताकि आपका भविष्य सुरक्षित रहता है।
बीमा खरीदते समय हमेशा ये याद रखें कि हमें खिचड़ी नहीं लेनी है। अगर हमें बीमा लेना है तो हम बीमा लें, और यदि हमें निवेश करना है तो जो निवेश के और भी एसेट्स हैं उसमें हम पैसा लगाएं, क्योंकि जो जैसे यूलिप प्लान्स हैं, इंडोमेंट प्लान्स हैं और मनी बैक प्लान है, एक तो इनके प्रीमियम बहुत ज़्यादा हाई रहते हैं, तो हाई प्रीमियम होने के साथ में आप मैक्सिमम बीमा ले ही नहीं सकते। और दूसरी चीज़ है, जो आप इतना पैसा लगा देते हैं उस पैसे में इतनी कटौती हो जाती है कि आपका जो निवेशित राशि है वो कम हो जाती है, तो रिटर्न भी कम हो जाता है।
दोस्तों, बीमा बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है, मैंने यहाँ पे बहुत ही छोटे-छोटे पॉइंट्स लिए हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आप बीमा के बारे में और भी बहुत सारी जानकारी जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एवं शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद।